Hello dear students, welcome to our YouTube channel Socio Point. आज हम फिर से HerbertSpencer का ही एक टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है सोशल इवोल्यूशन थ्योरी, सामाजिक उद्विकास का नियम। ठीक है, सोशल ऑर्गेनिज्म, सावयववाद और जो लास्ट है थर्ड वाला सोशल डार्विनिज्म या सामाजिक डार्विनवाद, ये दोनों आ, मैंने आपको क्लास में पढ़ा दिया है। ठीक है, अब ये थर्ड बचा हुआ है जो कि सेकंड वाला है सोशल इवोल्यूशन थ्योरी या सामाजिक उद्विकास, तो उसको हम शुरू करने जा रहे हैं आज। तो आप इसको फुल देखिएगा ताकि आपको पूरी नॉलेज मिल सके। ठीक है, और बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये जो अभी मैं पढ़ाने जा रही हूँ। ठीक है, और इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस भी आते रहते हैं एग्ज़ाम्स में, ऑब्जेक्टिव टाइप्स भी बहुत सारे आते हैं। आप नेट का एग्ज़ाम दो, ठीक है, पीजीटी का एग्ज़ाम दो, मतलब सोशोलॉजी से रिलेटेड जो भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं सारे, ठीक है, सारे के लिए इम्पोर्टेंट है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। HerbertSpencer के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में आपको पूरी चीज़ें बता दी थी। ठीक है, आप पिछले वाले वीडियोस से आप इसको चेक कर सकते हो। अब हमारा शुरू हो रहा है सोशल इवोल्यूशन या सामाजिक उद्विकास। जब से आप लोग HerbertSpencer पढ़ रहे हो तब से बार बार उद्विकास उद्विकास सुने जा रहे हो, एवोल्यूशन सुन रहे हो। ठीक है, तो इन्होंने अपनी जो थ्योरीज दी वो एवोल्यूशन के बेस पर ही दी हैं। ठीक है, और इसके लिए जब हम आ, ये थ्योरी पढ़ रहे हैं सोशल एवोल्यूशन की थ्योरी, यानी कि समाज पे कैसे उद्विकास को इन्होंने अप्लाई किया HerbertSpencer ने, तो हम उसको जानने जा रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा हम आ, इस थ्योरी में साइंटिफिकली कैसे एवोल्यूशन होता है, ठीक है, मतलब इसका जो साइंटिफिक प्रोसेसेस हैं जो डार्विन ने दी, ठीक है, वो सारी चीज़ें भी हम देखेंगे। तो पहले थोड़ा सा जान लीजिए कि उद्विकास के बारे में HerbertSpencer ने क्या कहा है और हम लोग क्यों उद्विकास को इतना डिटेल में जानने जा रहे हैं। क्योंकि जितने भी आ, ये HerbertSpencer का मानना है कि जो भी समाज में आ, परिवर्तन होते हैं, चाहे वो समाज की संरचनाओं में हो, है ना, या सोशल इंस्टीट्यूशन यानी कि सामाजिक संस्थाओं में हो, जितने भी चेंजेस होते हैं इनमें, मतलब पूरा सोसाइटी के सारे चेंजेस, है ना, लगभग सारे चेंजेस, तो उनको हम इवोल्यूशन के कैटेगरी में रखते हैं, उद्विकास की श्रेणी में रखते हैं। जैसे कि इसमें लिखा हुआ एक point, all structural and institutional change occurs in the form of evolution. सभी सामाजिक संरचनाओं और सामाजिक संस्थाओं में होने वाला परिवर्तन उद्विकास के रूप में होता है। ठीक है, और ये सेकंड पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझना ज़रूरी है आपको। ठीक है, पिछले वीडियो में आपके लिए स्टार्टिंग थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा लिमिटेड बताया था। जैसे कि अब इसमें देखो कि सामाजिक उद्विकास सार्वभौमिक है, that evolution is a universal process, ठीक है। मतलब यूनिवर्सल का मतलब हर जगह पाई जाती है, हर जगह का मतलब हर चीज़ में भी पाई जाती है, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग, है ना, अम, आपके भौतिक पदार्थ हो या अभौतिक, ठीक है, और जिनमें जान होती है या जो निर्जीव होते हैं कह सकते हैं, है ना, और चाहे वो सामाजिक क्षेत्र हो, सब में, सब में एवोल्यूशन आप देख सकते हो, ठीक है। लास्ट वाला वीडियो देखोगे तो और क्लियर हो जाएगा, उसमें भी हमने एवोल्यूशन की ही बात की है, ठीक है। तो आप ये समझ गए होंगे कि उद्विकास कैसे सार्वभौमिक है, क्योंकि वो हर जगह पाया जाता है, हर चीज़ में पाया जाता है, ठीक है, हर काल में पाया जाता है, हर टाइम पीरियड में आपको मिलेगा वो। तो इसीलिए से हमने कहा कि ये सार्वभौमिक है। और इससे संबंधित जो बुक है आपकी रिलेटेड बुक है फर्स्ट प्रिंसिपल्स, जो कि 1862 में पब्लिश हुई थी। अब देखिए कि उद्विकास की इन्होंने, HerbertSpencer ने अपनी इसी बुक में क्या डेफिनेशन दी है, ठीक है। इस डेफिनेशन के थ्रू हमें ये ज़रूरी हो जाता है कि हम आ, जो हमारे साइंस ने बताया है एवोल्यूशन के बारे में वो भी जानें, ठीक है। उद्विकास पदार्थ का समन्वय और उससे संबंधित गति है जिसके दौरान कोई पदार्थ एक अनिश्चित और असंबद्ध समानता से निश्चित संबद्ध असमानता में बदल जाता है। मतलब कोई भी पदार्थ है वो स्टार्टिंग में क्या रहेगा, एक अनिश्चित और असंबद्ध समानता रहेगी उसकी संरचना में, उसके बाद धीरे-धीरे वो निश्चित हो जाएगा, संबद्ध हो जाएगा, लेकिन असमानता उसमें हो जाएगी। इवोल्यूशन ये आपकी डेफिनेशन है, ठीक है, ये कोट करके लिखिएगा, ये HerbertSpencer ने लिखी हुई है, वर्ड टू वर्ड आप लिख सकते हो। Evolution is an integration of matter and concomitant dissipation of motion during which matter passes from an indefinite incoherent homogeneity to definite coherent heterogeneity, ठीक है। तो इन्होंने इसमें मैटर की बात की है, है ना, मैटर की बात हमेशा फिजिक्स करता है, आप जानते हो, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं बेटा, आपको पिछला वीडियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए अब हम जानते हैं कि लॉ ऑफ फिजिकल एवोल्यूशन क्या है या भौतिक उद्विकास का नियम क्या है, मतलब हमारे फिजिक्स ने क्या बताया है एवोल्यूशन के बारे में। तो इसमें सबसे फर्स्ट लॉ हम बताएंगे कि क्या होता है, शक्ति के स्थायित्व का नियम, ठीक है। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो लिख लें जो मैं बोल रही हूँ, लॉ ऑफ परसिस्टेंस फोर्स।
ठीक है, या law of persistence of force, ठीक है, शक्ति के स्थायित्व का नियम या law of persistence of force. इसमें क्या बताते हैं, इसमें बोलते हैं कि एक इंटरनल पावर होती है, एक इंटरनल फोर्स होता है जो कि हर एक मैटर में, हम मैटर मतलब पदार्थ, हमारी धरती पर मौजूद हर एक पदार्थ में एक इंटरनल फोर्स होता है, एक आंतरिक शक्ति होती है, ठीक है, जो कि कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होती, जिसका कभी भी विनाश नहीं होता। मान लीजिए हम पानी को ले लें, ठीक है, पानी में एक प्रकार की शक्ति पाई जाती है, ठीक है। अगर हम उसको, आप कहोगे कि पानी तो ख़त्म हो जाता है, वो तो मतलब आ, पानी का तो विनाश हो जाता है तो उसकी फोर्स का भी विनाश हो जाता होगा। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जैसे पानी है, पानी को आपने हीट दिया, हीट दोगे तो क्या होगा, वो जो उसके अंदर मौजूद शक्ति है, पानी की शक्ति, वो क्या होगा, उसका आ, उसके रूप में परिवर्तन हो जाएगा, है ना, उसके फॉर्म में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। जैसे पानी को हीट दिया तो वो क्या है, वेपर बन गई, ठीक है, वेपर बन गई और पानी गायब हो गया। लेकिन वो पानी गायब नहीं हुआ, वो पानी भाप में बदल गया है, वेपर में बदल चुका है, ठीक है। अब वो जो पानी में पावर थी, इंटरनल फोर्स था, वो वेपर में चेंज हो गया, है ना। अब वेपर के पास वो फोर्स पहुंच गया। तो क्या है, शक्ति कभी भी समाप्त नहीं होती। जो पदार्थों के अंदर शक्ति पाई जाती है वो कभी भी समाप्त नहीं होती है, ठीक है। और इसी जो शक्ति है, ये जो शक्ति मौजूद है किसी पदार्थ के अंदर, इसी की वजह से उस मैटर में हमेशा आप अगर चेंज देखते हो तो उस मतलब शक्ति के कारण ही होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब वो जो शक्ति है किसी भी पदार्थ के अंदर, एक इंटरनल या अननोएबल फोर्स है, वो कभी भी ख़त्म नहीं होती, ठीक है। इसीलिए इन्होंने कहा कि साइंस में कहा गया है कि आ, पदार्थ के लिए कि शक्ति के स्थायित्व का नियम पाया जाता है, ठीक है। और वो जो शक्ति होती है वो किसी भी पदार्थ में कितनी है, इसको जानना बहुत ही मुश्किल है, मतलब कितनी मात्रा में है कितनी नहीं है ना। अब सेकंड लिखा हुआ है पदार्थ के अविनाशी होने का नियम, है ना। अभी उसके अंदर की शक्ति की बात की, अब हम बात करें कि पदार्थ मतलब कोई भी मैटर, मैटर का मतलब क्या होता है, हमारी अर्थ पर मौजूद या कहीं पर भी मौजूद जो भी सारी चीज़ें हैं जिन्हें हम देख सकते हैं, वो सारे क्या होते हैं, मैटर होते हैं। पदार्थ के अविनाशी होने का नियम यानी कि law of indestructibility of matter, है ना। डिस्ट्रॉय से की बात कर रहे हैं, इनडिस्ट्रक्टिबिलिटी, है ना, कि डिस्ट्रॉय नहीं होता।
मतलब जो हमारे अर्थ पे या जितना भी फिज़िकल इन्वायरमेंट है उसमें मौजूद जितनी भी चीज़ें हैं आपकी, है ना, जितनी भी चीज़ें जिन्हें हम क्या कह रहे हैं फिज़िक्स में मैटर या पदार्थ, वो क्या है, शक्ति उनमें मिक्स होती है, वो शक्ति के सम्मिलन से ही बने हुए हैं। जैसे कि हमने कहा अभी वाटर, वाटर की बात करी, वाटर में मैंने कहा कि एक फोर्स होता है, तो मतलब क्या, मैटर और फोर्स दोनों मिल करके बनते हैं, ठीक है, दोनों में हमेशा दोनों का सम्मिलित रूप हमें पाया जा, मिलता है, ठीक है। मतलब कोई भी चीज़ है उसमें फोर्स पाया ही पाया जाएगा, ठीक है, चाहे वो लिविंग थिंग हो या नॉन लिविंग थिंग, हर एक चीज़ में फोर्स पाया जाता है, ठीक है। और हम जब भी देखते हैं कि कोई भी मैटर है, जैसे कि मान लो हम आम, आम, कोई लीव ले लें, है ना, कोई पत्ती ले लें, पत्ती क्या है, आप देखोगे पहले बिल्कुल प्यारी सी छोटी सी पत्ती होती है, है ना, जो न्यू न्यू निकलती है, उसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे वो बड़ी होती है, फिर क्या होता है येलो हो जाती है, फिर येलो हो जाती है, फिर झड़ जाती है, फिर क्या होता है वो ख़त्म हो जाती है, है ना, मिट्टी में जा कर के मिक्स हो जाती है। तो मतलब क्या, हमने देखा वो मैटर था, पत्ती क्या है, मैटर है ना, जिसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, तो मैटर है वो, मैटर का हमने जो फॉर्म है उसका ट्रांसफॉर्मेशन देखा, लीफ का है ना, लीफ की बात करें, लीफ एक मैटर के रूप में हमने ले ली, तो लीफ क्या है, पहले छोटी सी थी, फिर येलो हुई, फिर क्या हुआ, झड़ गई और नीचे गिर गई। मतलब क्या है, ये लीफ का जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, पहले छोटी फिर येलो हुई, बड़ी होकर के, ठीक है, फिर वो गिर गई। ये क्या है, आप मैटर में चेंज अपनी आँखों से देखते जा रहे हो, है ना, कि कैसे मैटर में चेंज होता चला जा रहा है। लेकिन जो उसके अंदर आ, कहा जाता है कि जो शक्ति है वो कभी ख़त्म नहीं होती, है ना। अब अगर आ, कोई लकड़ी है, ठीक है, लकड़ी को आप जला दोगे तो क्या है, वो कोयला बन जाएगी, है ना, तो वो जो शक्ति है वो उसके अंदर मौजूद है, है ना, लेकिन मैटर का जो फॉर्म है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है, जो लकड़ी है वो चेंज हो रही है, ठीक है। तो यही है पदार्थ के अविनाशी होने का नियम। मतलब पदार्थ है उसका रूप तो चेंज होता जा रहा है, लेकिन वो पदार्थ ख़त्म नहीं हो रहा है, है ना। मिट्टी बन जाएगा, लीफ या है मिट्टी बन जाएगी, मिट्टी में मिक्स हो गई, ठीक है। तो मतलब क्या, उसका जो है अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होता। लेकिन जो आजकल के फिजिसिस्ट हैं, जो भौतिक विज्ञानी हैं, वो इस रूल को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये हमें बताया गया है। देन थर्ड है आपका गति की निरंतरता का नियम या law of continuity of motion, law of continuity of motion, ठीक है। इसमें क्या है, मतलब कि जो शक्ति है किसी भी चीज़ के अंदर, जो हम अभी इंटरनल फोर्सेस की बात करें, किसी भी चीज़ के अंदर जो शक्ति है वो कभी भी उसका मतलब हमेशा उसमें मोशन पाया जाता है, है ना।
उसमें मोशन पाया जाता है का मतलब जैसे आ, जैसे हमारे यहाँ अर्थ पे कोई भी चीज़ है है ना, तो आ, पहले जिस रूप में दिखाई देगी दस साल बाद आपको वो किसी और फॉर्म में दिखाई देगी, है ना। जैसे आप किसी ट्री को ले लो, ट्री है, ट्री पहले एक छोटा सा पौधा होता है, फिर धीरे धीरे बड़ा होता है और बड़ा होने के बाद क्या होता है, एक समय बाद वो अगर आंधी तूफान आए तो गिर जाता है, फिर से मिट्टी में मिक्स हो जाता है। तो मतलब क्या कि जो आपका पेड़ के बड़े होने की प्रोसेस है, है ना, तो उसमें जो इंटरनल फोर्स है उसको कहते हैं कि वो ही कहीं ना कहीं ज़िम्मेदार होती है किसी भी चीज़ में अगर ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। अगर पौधा है, पौधा बड़ा होकर के पेड़ बन रहा है तो उसका मतलब क्या है, उसके अंदर जो एनर्जी है वो मोशन में है। अगर उसके अंदर एनर्जी का मोशन ख़त्म हो जाए तो उसका कभी भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, उसका रूप कभी भी परिवर्तित नहीं होगा, क्योंकि पौधे के अंदर एक शक्ति मौजूद है जो कि उसको ऊपर आ, आगे बढ़ने में मदद करती है। तो उसकी वजह से ही पेड़ एक पौधा एक पेड़ बन जाता है, है ना। तो कहने का मतलब क्या है, ये जो अंदर जो फोर्स पाई जाती है आ, उसका हमेशा आ, जो है उसमें मोशन पाया जाता है, ठीक है। और मतलब क्या, इसी की वजह से हम क्या कहते हैं कि जो गति होती है वो हमेशा कंटिन्यू रहती है हर चीज़ में, है ना। अब इसको, इसका रीज़न चाहे जो भी कहें, बट हमारे यहाँ हर चीज़ में मोशन पाया जाता है, ठीक है। जो गति है, कहने का मतलब वो हमेशा चलती रहती है, टाइम के साथ हमेशा चलती रहती है, ठीक है। गति हम कभी भी रुकती नहीं है, ठीक है। हर चीज़ में हमेशा गति होती रहती है, ठीक है। मोशन हमेशा कंटिन्यू फॉर्म में रहती है। देन आपका है, आप, अब आप देख लो लॉ ऑफ बायोलॉजिकल एवोल्यूशन में क्या है। इसमें सबसे पहला है आपका survivalOfTheFittest या योग्यतम की उत्तरजीविता। योग्यतम की उत्तरजीविता का मतलब क्या है कि आ, कहने का मतलब है जो सबसे ज़्यादा योग्य है वो ही जीवित रहेगा, है ना। अब वो फिज़िकली, बायोलॉजिकली हर तरीके से, है ना, फिट होना चाहिए, है ना। क्योंकि आ, आ, अगर हम बायोलॉजी से रिलेटेड इसकी बात कर रहे हैं तो इसमें डार्विन ने स्टडी की थी और कहा था कि कि अर्थ पे हमेशा अस्तित्व के लिए संघर्ष होता रहता है, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस का रूल होता है हमारे अर्थ पे, है ना, कि हमेशा अपने आ, अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए हमें लड़ना पड़ता है, ठीक है। तो जो ये लड़ाई होती है एग्जिस्टेंस की, इसमें जो प्राणी जीत जाते हैं वो जीवित रहते हैं, और जो प्राणी नहीं जीत पाते किसी भी कारण से, उनके पास शक्ति नहीं है या किसी भी तरह की, की चीज़ नहीं है जिसकी वजह से उनकी हार होती है, तो वो नष्ट हो जाते हैं, है ना। जैसे आप देखोगे कि हमारे यहाँ रेसेस बहुत सारे टाइप की पाई जाती थी, अभी भी देखोगे नर कंकाल पाए जाते हैं जो, वो उनकी हड्डियाँ कैसी हैं, बहुत अलग-अलग टाइप्स की हैं, जैसे उन हड्डियों से रिलेटेड जो इंसान की कल्पना की गई है वैसे आज नहीं पाए जाते। मतलब क्या, उनका अस्तित्व ख़त्म हो चुका है क्योंकि वो अपने एग्जिस्टेंस के लिए स्ट्रगल में हार चुके हैं, है ना, तो इसलिए उनका अस्तित्व अब ख़त्म हो चुका है, ठीक है। लेकिन जो जीत गए वो अभी भी उनका एग्जिस्टेंस बना हुआ है। तो इसी को कहते हैं हम योग्यतम की उत्तरजीविता, survivalOfTheFittest, है ना। और ये किसके तहत होता है? प्रोसेस ऑफ नेचुरल सिलेक्शन के थ्रू होता है, है ना, प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया के थ्रू। तो ये उसी से रिलेटेड है। मतलब क्या, प्रकृति में जो प्राणी प्रकृति से अपना अनुकूलन नहीं कर पाते हैं उनको प्रकृति क्या कर देती है, रिमूव कर देती है, उनको एलिमिनेट कर देती है, है ना, उनको हटा देती है, मतलब उनका निरसन हिंदी में कहें, है ना, तो वो ख़त्म हो जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है। तो मतलब क्या, जो प्रकृति से अपने आप को प्रकृति में अपना एडप्टेशन कर लेते हैं वो जीवित रह जाते हैं, बाकी क्या होता है, बाकी की मृत्यु हो जाती है, बाकी का डिस्ट्रक्शन हो जाता है। तो ये है आपका प्रोसेस ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। और इन सारी चीज़ों में ही उद्विकास की जो प्रक्रिया है वो चलती रहती है। अब इसी चीज़ को, अब यही उद्विकास, इसी मतलब इसको उद्विकास से ही रिलेट करके ये चीज़ें हैं कि मतलब अगर स्टार्टिंग में जो चीज़ डेवलप हुई है, ठीक है, वो फिर स्ट्रगल कर रही है अपने नेचर से, अपने गुणों से, ठीक है, अपने आप को ढालने की कोशिश कर रही है अपने एनवायरनमेंट में, ठीक है, जो चीज़ नहीं फिट हो पाई एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग तो वो क्या है, ख़त्म हो गई। तो मतलब क्या है, एक इवोल्यूशन की प्रोसेस इसमें छुपी हुई है। तो यही सारी चीज़ें।
तो इसके बाद अब हम देखेंगे इसी को इन्होंने क्या किया है, यही जो रूल्स हैं इन्हीं के अकॉर्डिंग इन्होंने सामाजिक उद्विकास का नियम दिया है, Theory of social Evolution दिया है। Theory of social Evolution में क्या है कि सबसे पहले वो एक नियम बताते हैं कि law of simplicity to complexity, है ना। तो अभी तक हम आपको यही सारी चीज़ें नेक्स्ट क्लास में बताते चले आ रहे हैं, ठीक है। तो ये I think इतना ज़्यादा डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें क्या है, मतलब एवोल्यूशन की जो प्रोसेस होती है तो उसमें बताया जाता है कि कोई भी चीज़ होती है उसकी जो इनिशियल स्टेज होती है उसमें क्या होता है, वो सिंपल फॉर्म में होती है, then धीरे धीरे टाइम के साथ उसमें चेंजेस आते रहते हैं, एवोल्यूशन होता रहता है और वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में हो जाती है, ठीक है। जैसे आप ने देखा था कि कैसे एक छोटा सा बीज था, है ना, सीड था, फिर वो धीरे धीरे ग्रो किया, ठीक है, और ग्रो करते करते एक पेड़ बन गया, तो वो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स हो गया। तो ये ये इसका अगर आपको डिस्क्रिप्शन चाहिए तो दूसरा वाला वीडियो आपको देखना पड़ेगा, ठीक है, जो पहले से अपलोडेड है। देन इस अब देखो कि इसको सोसाइटी पे कैसे अप्लाई कर रहे हैं, है ना। अब इसका सोसाइटी पे इम्प्लीकेशन देखो कि इसमें पहले इन्होंने बताया कि simple society to sorry simple society, है ना, कॉम सरल समाज, ठीक है। सरल समाज जानते हो आप क्या होता है, ठीक है। सरल समाज में क्या होता है, कोई भी विभाजन नहीं होता है किसी तरीके का, हर तरीके के लोग एक साथ मिलजुल करके काम करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, ठीक है। अगर सरल समाज की बात करें तो जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि जैसे गांव ले लो, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। गांव में क्या है, अम, आ, किसी तरीके का आ, आपको आ, खास विभाजन देखने को नहीं मिलता है। आ, वहाँ पर क्या होता है, जैसे मैंने कहा कि वैद्य होते हैं, ठीक है, घर बनाना हुआ, खाना बनाना हुआ, तो वो सारी चीज़ें क्या हैं, आ, सभी को आती होती हैं थोड़ी थोड़ी, है ना। तो सभी लोग एक दूसरे की हेल्प करते रहते हैं और सारे लोग एक ही सोसाइटी में रह करके एक दूसरे की नीड्स को फुलफ़िल करते हैं और एक सिंपल सी आ, जो है लाइफ जीते हैं और एक दूसरे के साथ उनका क्या होता है, वी फीलिंग बहुत स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसमें आ, क्या होता है, जैसे कि आज आज क्या है, अगर आप आ, आज का मतलब हमारा शहरी इलाका देखो तो क्या है कि यहाँ पर क्या है कि आ, कोई बहुत ही ज़्यादा अमीर है, कोई बहुत ही ज़्यादा गरीब है, किसी के पास गुण बहुत ज़्यादा है, मतलब क्या, बहुत विशेषीकृत है। विशेषीकृत मतलब अपने किसी फील्ड में बहुत ही ज़्यादा उसको नॉलेज है और वो पैसे कमा रहा है और उसने अपनी बहुत बड़ी सी बिल्डिंग खड़ी कर ली। वहीं एक दूसरा व्यक्ति है जिसको कोई भी नॉलेज नहीं है, इलिटरेट है, और वो क्या कर रहा है, भीख मांग रहा है या कोई भी छोटा मोटा काम कर रहा है, फिजिकल वर्क कर रहा है, है ना। तो इस तरीके का क्या है, वो वो कॉम्प्लेक्स हो गया, है ना। वहाँ पर हमें नहीं देखने को मिल रही है सिंप्लिसिटी, है ना। वहाँ पर सबका इकोनॉमिक लेवल हर तरीके का सब कुछ अलग अलग है, है ना। लेकिन एक सिंपल सोसाइटी में क्या है, सबके रिलीजन हो गए, कल्चर हो गया, है ना, वे ऑफ लिविंग सबकी लगभग समान होती है। हम हमें वहाँ पे कोई भी डिफ्रेंशिएशन देखने को नहीं मिलता है, इसलिए हम कहते हैं कि सिंपल सोसाइटी में होमोजेनिटी पाई जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद देखो, ध्यान से सुनो, उसके बाद जो HerbertSpencer का ही ये लॉ है, है ना, शुरू हो गया है। तो कह रहे हैं वो सिंपल सोसाइटी होती है पहले और जहाँ पर समानता पाई जाती है। समानता से जो सरल समाज है ना डेवलप हुए। तो सरल, वो कहते हैं कि जो सरल समाज है, बहुत सारे सरल समाजों को अगर मिला दिया जाए तो क्या बन जाता है, कंपाउंड सोसाइटीज़, है ना। एक से अधिक सरल समाज जो होते हैं वो मिलकर के कंपाउंड सोसाइटीज़ बन, बनाते हैं। उनके कहने का मतलब है सबसे जो आरंभिक काल था हमारे समाज का, तो सबसे आरंभिक काल में इनिशियल स्टेज पे आपके सिंपल सोसाइटीज़ पाए जाते थे। फिर सिंपल सोसाइटीज़ बहुत सारे मिल करके आपस में धीरे धीरे मिले टाइम के साथ, है ना, चेंज हुआ सोसाइटी में, तो बहुत सारे सरल समाज आपस में मिल गए और मिल करके उन्होंने क्या बताया कि फिर बने कौन सा सोसाइटीज़, संश्लिष्ट समाज या कंपाउंड सोसाइटीज़, है ना। तो ये एवोल्यूशन की प्रोसेस बता रहे हैं कि कैसे सोसाइटी में एवोल्यूशन की प्रोसेस हुई, है ना। तो उन्होंने कहा सेकेंड स्टेज पे क्या हुआ कि संश्लिष्ट समाज बने या कंपाउंड सोसाइटीज़ बने। तो इन्होंने कहा कि यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे परिवार जो हैं और जो आपके ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, मतलब जो बहुत सारे संगठन होते हैं, वो सारे मिल गए और मिल आ, मतलब उन सारों उन सारे वो सारे एक साथ हो गए, इकट्ठा हो गए, एक साथ मिल करके अपने आ, रहने लगे और उन सबको नियंत्रित करने वाली कोई एक आ, संस्था बन गई, है ना। तो मतलब क्या, बहुत सारे सिंपल सोसाइटीज़ थे, वो आपस में मिले और उन्होंने अपना क्या एक छोटी सी एडमिनिस्ट्रेशन बनाई, है ना, जो उनको नियंत्रित कर रही थी। तो फिर कुछ समय तक ऐसे ही चला, ठीक है। फिर धीरे धीरे उद्विकास का प्रभाव पड़ा, एवोल्यूशन का प्रभाव पड़ा, तो उसमें भी परिवर्तन हुआ। मतलब जैसे आप कंपाउंड सोसाइटी समझ गए होगे, मतलब जो बहुत सारी सिंपल सिंपल सोसाइटीज़ थी वो आपस में मिल गई और उनको एडमिनिस्ट्रेट करने लगा कोई एक, है ना, कोई एक संस्था, है ना। मतलब क्या, जैसे आ, आ, आप देखते हो कि जो गाँव में जो जैसे फॉर एग्जांपल पंचायत ले लो, है ना, मतलब एक्यूरेट एग्जांपल तो नहीं है बट आप देख लो कि गाँव को कौन नियंत्रित कर रहा है, पंचायत, है ना। तो अगर बहुत सारे गाँव जो मिल जाएँ आपस में और उनको कोई एक जो है कोई एडमिनिस्ट्रेट करने लगे, तो उसको हम बोलेंगे क्या कि सरल समाज मिल करके कंपाउंड सोसाइटीज़ बन गए या संस, आपके संश्लिष्ट समाज, हाँ संश्लिष्ट समाज बन गए। फिर थर्ड धीरे धीरे ये भी चेंज हो गया, फिर थर्ड स्टेज में आया जिसको हम बोलेंगे डबली कंपाउंड सोसाइटीज़, है ना, दोहरे संश्लिष्ट समाज, जिसका एग्जाम्पल है आपका मिलिटेंट सोसाइटी या सैन्य समाज, ठीक है। फिर मतलब क्या, बहुत सारे कंपाउंड सोसाइटीज़ आपस में जब मर्ज हो गए तब वो तब क्या बना, डबल कंपाउंड सोसाइटीज़ या डब, डबली कंपाउंड।
भी बोल सकते हैं, ठीक है, डबल कंपाउंड सोसाइटीज़, दोहरे संश्लिष्ट समाज। तो इसमें क्या हुआ, अब इसमें पॉलिटिक्स डेवलप होने लगी है ना, और इसमें अ, कुछ जो व्यक्ति हैं वो बहुत ज़्यादा हाई स्टेटस प्राप्त करने लगे हैं ना, जो मतलब अपने सोसाइटी को चला रहे होंगे, है ना, जो या जो एडमिनिस्ट्रेशन के कांटेक्ट में हैं, जिनके पास ज़्यादा पावर है, तो मतलब क्या उनकी समाज में स्थिति सबसे मतलब वो स्ट्रेटिफिकेशन में ऊपर जाने लगे हैं ना सोसाइटी में। अब आपको क्या दिख रहा है, स्ट्रेटिफिकेशन दिख रहा है, है ना। अभी तक आपको सब समानता दिख रही थी, है ना, धीरे धीरे अब क्या है, समाज में संस्तरण आएगा, स्ट्रेटिफिकेशन अब इसमें आ गया है स्ट्रेटिफिकेशन, क्योंकि इसमें पॉलिटिक्स का समावेशन हो गया है ना, राजनीति का आ चुकी है इसमें। अब जैसे देखते हो आप, जैसे हमारी सरकार है, है ना, सरकार से जुड़े जो भी लोग होते हैं वो पावर में कहलाते हैं, है ना, जो सरकार है वो तो पावरफुल है ही, है ना। तो मतलब क्या ये स्ट्रेटिफिकेशन अब आपके सेकंड डबली डबल कंपाउंड सोसाइटीज़ में आ गई थी, जिसे दोहरे संश्लिष्ट समाज कहते हैं। और ये क्या है, मिलिटेंट सोसाइटी या सैन्य समाज, इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। मतलब इस यहाँ पर मिलिटेंट सोसाइटी डेवलप हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पे सिंप्लिसिटी टू कॉम्प्लेक्सिटी की ओर आप देख रहे हो कैसे बढ़ते चले जा रहे हैं हम। फिर क्या है, बहुत सारे डबल कंपाउंड सोसाइटीज़ आपस में मिल गए, तो क्या हुआ, ट्रिपली कंपाउंड सोसाइटीज़ बन गई, ठीक है, त्रिसंश्लिष्ट समाज बन गए। मतलब क्या, बहुत सारे दोहरे समाज जब आपस में मर्ज हो जाएंगे तो क्या होगा, आपके ट्रिपली कंपाउंड सोसाइटीज़ बनेंगे। तो अब इसमें क्या हुआ, अब सब कुछ अलग-अलग हो गया, सबकी संस्कृति, अर्थव्यवस्था, है ना, सोशल स्ट्रक्चर, हर चीज़ में आपको हर जगह हर एरिया वाइज आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। अभी तक अगर आप गांव को देखो, एक छोटी सी इकाई, तो वहाँ पर क्या है, किसी भी एरिया में चले जाओ एक ही कल्चर के लोग मिलेंगे, एक ही, ठीक है, इकोनॉमिक स्टेटस के लोग मिलेंगे, सबका स्टेटस भी समान होगा, कोई स्ट्रेटिफिकेशन नहीं पाया जाएगा। लेकिन अब आप आ गए हो सबसे आखिरी वाली स्टेज, जिसको हम कह रहे हैं ट्रिपली कंपाउंड सोसाइटी, ठीक है, त्रिसंश्लिष्ट समाज। ये आज जो आज की सोसाइटी पाई जाती है, है ना, इस ये बहुत सारे सेकंड डबल कंपाउंड सोसाइटीज़ से मिलकर के बना है, जो ट्रिपली कंपाउंड सोसाइटीज़ है ना, इसको इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ की एक एग्जाम्पल है औद्योगिक समाज। तो इसमें क्या है, मतलब अब यहाँ पर देखो आप आज की सोसाइटी देखो कैसे हमारे यहाँ कितने अलग-अलग रिलीजन हैं, कितने कल्चर हैं, कितनी लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, और इकोनॉमिक स्टेटस कितना डिफ्रेंशिएशन है सब में, सबके गुणों में कितनी असमानता है, है ना, कोई किसी चीज़ में स्पेशलाइज्ड है, कोई किसी चीज़ में, मतलब क्या है, हर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ चुकी है अब, ठीक है। तो यही है, इसी को उन्होंने क्या कहा है कि अब ये एवोल्यूशन के थ्रू ही ये सारी चीज़ें हुई हैं, ठीक है।
तो एक एवोल्यूशन सोसाइटी पे सोशल एवोल्यूशन के बारे में ये चीज़ बताते हैं ये, ठीक है, जिसमें जो किसके अंदर आता है आपका law of simplicity to complexity, ठीक है। फिर आपका आता है second survivalOfTheFittest बताते हैं HerbertSpencer, ठीक है। अब survivalOfTheFittest या योग्यतम की उत्तरजीविता सेम वही है जो अभी बताया डार्विन वाला, ठीक है। इसमें उन्होंने क्या बताया कि आ, केवल जीवित वो ही प्राणी रहते हैं, है ना, सिर्फ वही लोग जी, जीवित रहते हैं जो आ, जिन जो योग्य हैं, है ना, जिनके अंदर एबिलिटी है, जो सोसाइटी में अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखने में योग्य हैं। अगर योग्य नहीं होंगे तो उनका अस्तित्व धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा। अब वो चाहे इकोनॉमिक बेस पर हो या आ, किसी और बेस पे, है ना, शारीरिक रूप से हम मान सकते हैं, या अगर जैसे मान लो अभी मैंने क्या बोला कि जैसे इकोनॉमिक बेस पर हम कह सकते हैं या फिज़िकली भी बोल सकते हैं ना, फिज़िकली वो एनवायरनमेंट से अपने आप को अडप्ट नहीं कर पा रहे तो वो भी ख़त्म हो जाएँगे। और एक और चीज़ क्या कि हम अब इसमें सोशल बेस पे पढ़ रहे हैं क्योंकि ये HerbertSpencer ने बताया, तो इसमें हम क्या बता देंगे कि जो लोग सोशल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग, सामाजिक मानदंडों के अकॉर्डिंग अपने आप को अनुकूल नहीं बना सके, उनका भी खत उनका भी विनाश हो गया, है ना। जैसे कुछ, जैसे अगर कोई दिमाग दिमागी रूप से कमज़ोर है, है ना, या जैसे जैसे आप गाँव में देखो, गाँव में अगर जो रूल्स बने होते हैं, लॉज बने होते हैं, उनके खिलाफ़ अगर कोई काम करता है तो गाँव वाले क्या करते हैं, उनके उनको मार देते हैं, है ना, मृत्यु दंड दे देते थे सीधा, या फिर गाँव से बाहर निकाल देते थे, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं, सामाजिक मानदंडों से भी आपको अनुकूलन करना पड़ेगा, ठीक है। और इसके अलावा वही चीज़ ये भी बताते हैं कि जो लोग मतलब योग्य नहीं है, जो आपकी नेचर है वो उनको एलिमिनेट कर देती है, हट बाहर कर देती है अपने आप से, ठीक है। तो क्या है, अगर यही सारी चीज़ें हैं, मतलब अगर आप योग्य नहीं हैं तो आप जीवित नहीं रह सकते। इसके अलावा इन्होंने एक और चीज़ बताई, ठीक है, जो इन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो है कि LaissezFaire, जिसे हम अहस्तक्षेप की नीति कहते हैं, ठीक है, ये भी है। तो अभी तक आपको मैंने इसमें सोशल एवोल्यूशन के बारे में आपके जो HerbertSpencer हैं उन्होंने जो बताया, तो उसमें मैंने मतलब यही सारी चीज़ें बताई आपको। ये LaissezFaire भी बताती हूँ, सुनते जाइए ध्यान से। तो आ, जो HerbertSpencer हैं तो उनका मानना ये था कि जो हमारी नेचर है, है ना, नेचर में जो मीन्स हैं, है ना, जितने भी साधन हैं वो सीमित होते हैं, और जो आ, हमारे यहाँ जो प्राणी पाए जाते हैं, है ना, जो लिविंग बीइंग्स जो उन साधनों का उपभोग करते हैं, जो उनको कंज्यूम करते हैं, वो ज़्यादा हैं, ठीक है। मतलब क्या, प्राणी ज़्यादा हैं और साधन कम है। तो इसीलिए वो कहते हैं कि जो प्रकृति होती है वो ही हमेशा प्रेरित करती है कि प्राणी संघर्ष करें, क्योंकि उसके पास कमी है साधनों की, जिन, जितने प्राणी हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि प्राणी उन साधनों, सारे सारे प्राणी उन साधनों को कंज्यूम करें और आराम से रहें। किसी को मिलेगा, किसी को नहीं मिलेगा, क्योंकि साधन सीमित होते हैं। तो इसीलिए क्या है, प्रकृति हमेशा संघर्ष के लिए प्रेरित ही करती रहती है। ये सब हर्बर्ट HerbertSpencer की बातें, है ना। और जो इन साधनों को प्राप्त कर लेते हैं, जो प्रा, प्राप्त करने के योग्य होते हैं, वो एग्जिस्टेंस में रहते हैं, और जो दुर्बल होते हैं, निर्बल होते हैं, अयोग्य होते हैं, है ना, वो सब क्या है, जो एलिजिबल नहीं होते हैं, वो सब क्या है, उनका क्या है, एलिमिनेशन हो जाता है, है ना। तो यही सारी चीज़ें हैं। और इसके अलावा जो LaissezFaire में वो क्या कहते हैं, कहते हैं कि प्रकृति में तो सिलेक्शन और एलिमिनेशन, कंपटीशन ये सब चलता ही रहता है, है ना। आजकल का जो समाज है वो क्या करता है, जो आ, हमारा जो इंडस्ट्रियल सोसाइटी है क्या करता है, जो गरीब हैं, जो नहीं, जिनको साधन प्राप्त हो सके, तो सरकार उनके लिए क्या है, वो वेलफेयर का काम करती है ना, उनके लिए हमेशा काम करती रहती है। तो यहाँ पर LaissezFaire इसका उल्टा है। HerbertSpencer कहते हैं कि नेचर ये काम करती है कि वो कंपटीशन करवाती है, सिलेक्शन करती है या एलिमिनेट कर देती है, है ना। तो कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति है, ठीक है, तो उसको खुद फाइट करना चाहिए, है ना। उसका जैसा भी जैसा भी वो इंसान है, आलसी है, है ना, या बहुत मेहनती है, या गरीब है, या अमीर है, तो मतलब क्या बुद्धिमान है या बुद्धिहीन है, योग्य है कि अयोग्य है, मतलब ये क्या, क्या ये सारी चीज़ें क्या हैं, किसी एक व्यक्ति में होती हैं। तो व्यक्ति अपने गुणों के अनुसार उसको परिणाम जो है भोगे, वो खुद से भोगे, वो अपना ज़िम्मेदार खुद है, है ना। ये कहते हैं कौन, HerbertSpencer. मतलब एक व्यक्ति जैसा भी है उसका ज़िम्मेदार वो खुद है, और प्रकृति सारा अपना काम कर रही है, उसको करने दीजिए, और एक व्यक्ति जैसा भी है उसको उसके हाल पे छोड़ दीजिए, है ना। प्रकृति हमेशा कभी किसी इंसान को बहुत ज़्यादा, मान लो किसी को बहुत ज़्यादा संपत्ति मिल गई, कोई बहुत सफल हो गया, कोई नहीं हुआ, तो ये सब क्या है, प्रकृति करवाती है। किसी को प्रकृति पुरस्कृत करती है, किसी को क्या करती है, दंडित करती है। दंडित मतलब उसको वो अयोग्य है, भूख से मर रहा है, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये सारे काम किसके हैं, प्रकृति के हैं। ये प्रकृति खुद करती है, किसी को बहुत रिवॉर्ड करती है, किसी को दंड देती है, है ना। तो ये सारे काम मतलब क्या है, उनके कहने का मतलब है हस्तक्षेप की नीति में, LaissezFaire में, कि ये सारे काम प्रकृति के हैं। और समाजवाद के नाम पे आजकल जो सोशलिस्ट सोसाइटी बन रही है, <clears throat> समाजवादी समाज जो बन रहा है, सामाजिक कल्याण का काम कर रहा है, है ना, जो स्टेट हमारा काम करता है, तो मतलब क्या है, वो क्या है, प्रकृति के खिलाफ काम कर रहे हैं, ठीक है।
अगर आ, उन्होंने कहा कि अगर ये दुर्बल हैं, जो अयोग्य हैं, उनके लिए काम करेगा अगर समाज, सोसाइटी, तो क्या होगा, जो जो नेचुरल प्रोसेस चल रही है उस वो जो प्रोसेस है वो बंद हो जाएगी, है ना। और इससे क्या होगा, सोसाइटी में जो लोग बहुत ज़्यादा मतलब एक वर्ड कहें निकम्मे, है ना, जिनको कुछ करने धरने से मतलब नहीं है और दूसरों पे हमेशा आश्रित रहते हैं, है ना, हमेशा दूसरों पे डिपेंड रहते हैं कि वो हमें देंगे तो हम करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, है ना, अपने आप से कुछ नहीं करना है उन्हें। और जैसे भीख मांगना है, भीख मिल गई तो ठीक, नहीं मिली तो कोई बात नहीं, मतलब क्या है, जिसको कोई काम नहीं करना है, है ना, जो दूसरों पे डिपेंड रहते हैं, तो ऐसे लोगों को क्या होगा, फिर बढ़ावा मिलेगा, है ना। तो इससे क्या होगा, सोशल इवोल्यूशन में रुकावट भी आएगी, है ना। जो सोशल इवोल्यूशन की प्रोसेस है, सामाजिक उद्विकास की जो प्रक्रिया है वो बंद हो जाएगी। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि आ, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, है ना। इन सारी चीज़ों का को मना किया कि हमें जो है सोशल वेलफेयर का काम नहीं करना चाहिए ताकि एवोल्यूशन की प्रोसेस हमेशा बनी रहे। इसी को बोलेंगे हम क्या, LaissezFaire या अहस्तक्षेप की नीति, ठीक है। तो ये हो गया आपका आपका सोशल इवोल्यूशन, ठीक है, सोशल इवोल्यूशन फिनिश हो गया।